नमस्कार, मैं हूँ पंकज सिंह गौर। आप देख रहे हैं खबरनामा। खबरों की शुरुआत खास खबरों से करते हैं। तो कोरोना के साथ ही sitapur जिले में एक और मुसीबत शुक्रवार को आ गई। पाकिस्तान के टिड्डी दल ने ब्लॉक पिसावा के भुखराहा, जलाल नगर, अकरोहा व ढकिया आदि गांवों में हमला बोल दिया। किसानों ने बताया कि दल में असंख्य टिड्डी हैं। टिड्डी दल जिन पेड़ों पर बैठ गया है उसकी टहनियां तक दिखाई नहीं दे रही हैं। भयावह मंजर देख किसानों को कुछ समझ नहीं आ रहा है। अब तक टिड्डियां काफी बड़े पैमाने पर आम और गन्ने की फसल को नुकसान पहुंचा चुकी हैं। देर शाम कृषि महकमा की टीम प्रभावित गांवों के लिए रवाना हो गई थी। जिला कृषि अधिकारी अखिलानंद पांडे ने बताया कि बारिश के चलते टिड्डी दल को भगाया नहीं जा सकता, दवा का छिड़काव कर टिड्डियां मारी जाएंगी। यूपी पुलिस के मोस्ट वांटेड विकास दुबे का अस्तित्व कानपुर से शुरू, कानपुर में खत्म। उसके अंत पर पुलिस परिवार में खुशी है तो वहीं विपक्षी दल सवाल खड़ा कर रहे हैं। एक तरफ जहां पुलिसकर्मियों के परिवारीजनों का कहना है कि अगर विकास जिंदा रहता तो वह आगे भी लोगों में खौफ बनाने के लिए अपराध करता रहता। पुलिस ने विकास का एनकाउंटर करके अच्छा कार्य किया है, तो वहीं दूसरी ओर पूर्व केंद्रीय मंत्री कांग्रेस नेता जितिन प्रसाद ने कहा कि जब खून का बदला खून तो न्यायपालिका की क्या आवश्यकता। जिले की नोडल अधिकारी मिनिस्ट्री एस ने तीन दिवसीय दौरे का पहला दिन काफी व्यस्त रखा। उन्होंने लोक निर्माण विभाग में अधिकारियों के साथ बैठक करने के बाद एल वन अस्पताल खैराबाद व ट्रामा सेंटर का भ्रमण किया। उन्होंने लहरपुर के प्राथमिक विद्यालय नौवापुर में एनआरएलएम के महिला समूह के साथ बैठक करके पौधरोपण किया। ग्रामीणों की ओर से राशन वितरण में अनियमितता की शिकायत पर नोडल अधिकारी ने पूर्ति निरीक्षक भदेश्वर को फटकार भी लगाई। आंगनबाड़ी कार्यकर्ती की अनुपस्थिति के लिए डीपीओ से स्पष्टीकरण मांगा। बता दें कि भ्रमण के दौरान जिला अधिकारी अखिलेश तिवारी, एडीएम विनय पाठक, डीडीओ राकेश पांडे आदि साथ रहे।
आईसीएसई व आईएससी के परिणाम में रिजेंसी पब्लिक का दबदबा रहा। आईसीएसई में इस विद्यालय के आदित्य गुप्ता और इंटर में कौशिकी शुक्ल ने जिला टॉप किया है। आईएससी में सेकंड हार्ड टॉपर अभिनव व अलंकृत अग्रवाल भी रिजेंसी के ही विद्यार्थी हैं। वहीं डॉन बॉस्को के भव्य यादव ने आईसीएसई के सेकंड टॉपर और रिजेंसी के सुरेश राहुल जिले में तीसरे स्थान पर हैं। आपको बता दें कि दोनों परीक्षाओं में कुल तीन सौ तिरपन विद्यार्थी बैठे थे, सभी सफल हुए हैं। इसी बीच मिश्रिख में तैनात क्षेत्राधिकारी अभय प्रताप मल्ल की होनहार बेटी दीक्षा मल्ल हाई स्कूल परीक्षा में सभी विषयों में 100 प्रतिशत अंक प्राप्त कर देश की मेरिट लिस्ट में जगह बनाकर sitapur का नाम रोशन किया है। फसल को बचाने के लिए खेत में लगी बाढ़ काल बन गई। थाना रामपुर कला के गांव सरवा जलालपुर में बाढ़ पर हाई टेंशन लाइन का तार टूटकर गिर गया। खेत में कड़ी खेत में कटी पड़ी मेंथा की फसल को ग्रामीण समेट रहे थे। खेत से बाहर निकलते समय वृद्ध यशोदा बाढ़ की चपेट में आ गई। अस्पताल ले जाते समय उसकी मौत हो गई। यशोदा को बचाने के लिए उसका पुत्र धनीराम और गांव की लड़की चांदनी भी झुलस गई। तीन जुलाई को पत्नी को विदा कराने के लिए निकला मछरेटा थाना के गांव धनसी नगर का रामकरण जिंदा वापस घर नहीं लौट पाया। थाना सदना के गांव गधेरिया में उसका शव लटकता मिला। बता दें कि युवक की ससुराल थाना अटरिया के गांव परेवा झाल में है। युवक के परिवारीजनों ने ससुराल वालों पर हत्या का आरोप लगाया है। महाराणा प्रताप सेना के पदाधिकारियों ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के जन्मदिन को पौधरोपण करके मनाया। पुलिस कर्मियों व जनमानस को सैनिटाइजर भी बांटा गया। इस दौरान जनमानस से कोरोना से बचाव के लिए घर पर ही रहने की अपील भी की गई। कार्यक्रम में प्रदेश अध्यक्ष अमरजीत सिंह, जिला अध्यक्ष अंजुल कुमार पांडे, युवा प्रदेश कोषाध्यक्ष तरणपाल सिंह, युवा प्रदेश संगठन मंत्री भुवनेश जसवानी, युवा जिला अध्यक्ष sitapur प्रभात अग्निहोत्री, युवा जिला अध्यक्ष लखनऊ अमृतपाल सिंह, तहसील अध्यक्ष मुरारी शरण शिवालिक आदि मौजूद रहे। अब शहर को नालों के चोक होने की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके लिए नगर पालिका sitapur ने माकूल व्यवस्था कर ली है। दरअसल नालों की सफाई के लिए चौदहवें वित्त से सत्तर लाख रुपए की दो पोखलैंड मशीनें खरीदी गई हैं। अभी तक बड़े नालों की सफाई के लिए पालिका सफाई गैंग पर निर्भर रहती थी।
गांजरी क्षेत्र में शारदा व घाघरा ने खतरे की घंटी बजा दी है। रामपुर मथुरा क्षेत्र का रामपुर मथुरा क्षेत्र के कलुआपुर ग्राम सभा का परमगोड़ा गांव चारों तरफ से पानी से घिर गया है। प्रशासन ने जनमानस से सुरक्षित स्थान पर पहुंचने की चेतावनी जारी कर दी है। रामपुर मथुरा क्षेत्र में घाघरा नदी में बढ़ते जलस्तर से नदी के किनारे बसे गांवों में ग्रामीणों के खेतों में पानी भरने लगा है। पानी से सैकड़ों बीघे फसलों का नुकसान होने की संभावना भी बढ़ गई है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्र कनरखी, अंगरौरा, शुक्लनपुरवा, बगस्ती, कलुआपुर आदि ग्राम सभाओं के कई मजरों में बाढ़ का पानी निरंजनपुरवा व हरपालपुरवा आदि गांवों की तरफ भी बढ़ने लगा है। रेउसा में शारदा नदी कटान करने लगी है। घाघरा की धारा दर्जिन रेती से महज 20 मीटर की दूरी पर है। वहीं फौजदारपुरवा और मरेली गांव कटान के मुहाने पर हैं। कोतवाली सिधौली इलाके में सीमेंट व्यवसायी के मुनीम और ड्राइवर से गुरुवार को हुई पाँच लाख चालीस हजार लूट मामले में पुलिस को 24 घंटे के अंदर ही बड़ी सफलता मिल गई है। सूत्रों के मुताबिक सीमेंट व्यवसायी अनूप कनौडिया की गाड़ी का ड्राइवर नेकपाल ही घटना का षड्यंत्रकारी निकला। जिस मुड़रवा स्थान पर लूट होना बताया था वहीं का वह रहने वाला बताया जा रहा है। हालांकि पुलिस मामले में कुछ भी बोलने से अभी बच रही है। विद्युत विभाग बड़े हादसे के इंतजार में है। दरअसल तहसील लहरपुर क्षेत्र के लालपुर मुगलपुर एचटी विद्युत लाइन का टेढ़ा पोल दुर्घटना को दावत दे रहा है। ग्रामीण भयभीत हैं। बता दें कि पोल पिछले सात माह से टेढ़ा खड़ा है। विद्युत विभाग के जिम्मेदार ध्यान नहीं दे रहे हैं। sitapur में कोरोना का कहर दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। शुक्रवार को मिले सात नए मामलों के बाद जनपद में कोरोना मरीजों की संख्या बढ़कर तिरानवे हो गई है। इनमें उनतीस केस एक्टिव हैं। चौदह मरीज खैराबाद के एल वन अस्पताल और पंद्रह लखनऊ के अस्पतालों में इलाज करवा रहे हैं। नए मिले मरीजों में सत्ताईसवीं बटालियन का दरोगा, आलमनगर का फल विक्रेता व स्टेट बैंक हरगांव शाखा का एक कर्मी शामिल है। शहर के मुंशीगंज में एक ही परिवार के छह लोग कोरोना पॉजिटिव निकले हैं। इस मोहल्ले में हॉट स्पॉट का दायरा 500 मीटर कर दिया गया है। वहीं व्यापारी दंपति भी ट्रू नेट की जांच में पॉजिटिव पाए गए हैं, जिनका शनिवार को स्वैब टेस्ट कराया जाएगा।
जिले में लगातार लूट और चैन स्नेचिंग की घटनाओं में इजाफा हो रहा है। शुक्रवार को मछेटा कस्बे के आर्यावर्त बैंक से तीस हजार रुपये निकालकर बाजार की तरफ जा रहे लल्ला निवासी मुसौली से एक लुटेरे ने खुद को फूड इंस्पेक्टर बताकर तीस हजार की नकदी लूट ली और फरार हो गया। साथ ही लुटेरे ने तीस हजार रुपये जो पीड़ित ने जेब में रखे थे वह भी लूट लिए। पुलिस मामले की जांच में जुटी है, लेकिन कुछ भी खुलकर बोलने से इनकार कर रही है। यह थी अब तक की खास खबरें। आप देखते रहिए आई इंडिया। शुभ रात्रि, शबा खैर।